अस्सलाम व्यूअर्स, क्रिकेटिंग माइंड की एक और एपिसोड में और आपके साथ। आपने बहुत राइवलरी सुनी होगी Pakistan vs India की, और वर्ल्ड कप में India Pakistan को बहुत टफ टाइम देता है और इस पे India के फैंस भी, इटसेल्फ India भी काफ़ी Pakistan को क्रिटिसाइज़ करता है कि वर्ल्ड कप में Pakistan India से नहीं जीत सकता। बहुत डिबेट इस पे हुई। हेड टू हेड देखें तो Pakistan is way ahead from India. I think कोई 78-80 मैच Pakistan जीता हुआ है, 60 के लगभग India जीता है Pakistan, लेकिन उनसे आगे है। और स्पेशली जो 90 का दौर था जिसमें वसीम, वकार, शोएब थे, तो Pakistan बहुत ही ज़्यादा डोमिनेटिंग था India पे। थोड़ी सी बात की जाए अगर इसी चीज़ को हम Champions Trophy के उस पर देखें तो Pakistan का पल्ला वहाँ ज़रूर भारी है। और आज इसी टॉपिक पे मैं बात करने बेसिकली चाह रहा था कि जो Champions Trophy Pakistan दो दफ़ा भारत को मार चुका है। एक हमने 2009 की Champions Trophy जिसका 12 साल आज हो चुके हैं, Pakistan ने भारत को हराया था। Champions Trophy वो Pakistan वो नहीं जीत सका था, उसका चैम्पियन ऑस्ट्रेलिया बना था, लेकिन जो Pakistan India का मैच था वो ज़रूर Pakistan जीता था। और Pakistan India का हमेशा हाई वोल्टेज मैच होता है, तो इस मैच पे थोड़ा सा देखते हैं कि क्या रहा। Pakistan ने बैटिंग की और 302 रन स्कोर किए और Pakistan की तरफ से स्टार परफॉर्मर थे Shoaib Malik, जो कि India के साथ हमेशा बहुत अच्छा खेल पेश करते हैं और 128 रन की इनिंग्स खेली। मोहम्मद यूसुफ 87 रन बना सके और Pakistan ने 302 रन स्कोर किए। और जवाब में India की टीम सिर्फ दो सौ अट्ठावन तक महदूद रही, ये 248 तक, और Pakistan ने बावन या चौवन रन से ये मैच बड़े ईजीली जीता। और रही बात दूसरी Champions Trophy की, जिसको सब जानते हैं और बहुत ही अभी तक की लास्ट Champions Trophy वही हुई थी टिल डेट। अभी उसके बाद आईसीसी ने ये टूर्नामेंट थोड़ा सा बंद कर दिया, जो बेसिकली था 2017 का रमज़ान में, जिसमें Pakistan ने India को करारी शिकस्त दी और करारी शिकस्त ना सिर्फ दी बल्कि बिल्कुल वन साइडेड मैच कर दिया। और पूल मैच पे हम हारे हुए थे India से, लेकिन जब ये मैच आया तो 338 Pakistan ने स्कोर की और जवाब में भारत की टीम एक सौ अट्ठावन पे ढेर हो गई। 180 रन से Pakistan ने ये मैच जीता और Champions Trophy अपने नाम की। 338 का हदफ बहुत मुश्किल लगा भारत को। लेकिन जो आज का टॉपिक था मेरा, जो आज मैंने बात की, वो बेसिकली Champions Trophy 2009 है, जिसमें आ, Pakistan ने India को चारों खाने चित किया। और थोड़ा सा कंपैरिजन अगर हम वर्ल्ड कप के मैचेस का करें, जिसमें India हमेशा डोमिनेट करता है Pakistan को, तो Champions Trophy जो भी आईसीसी का टूर्नामेंट ही है उसमें Pakistan भी India से काफ़ी आगे है। तो ये थोड़ा सा मैं अपडेट देने आया था। थोड़ी सी बात और करते हैं कि वर्ल्ड कप के स्क्वाड में भी सुन रहे हैं कि कुछ चेंजेस माइट बी एक्सपेक्टेड हैं। अभी हमारा जो टूर्नामेंट चल रहा है बेसिकली नेशनल टी ट्वेंटी, उससे काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ का फ़ायदा हुआ कि जो अभी मिडल ऑर्डर Pakistan का है वो भी नज़र आ रहा है कि किस डायरेक्शन में जा रहा है, जिसमें खुशदिल शाह हैं, सोहेब मकसूद हैं, आज़म खान हैं। कोई खातिर ख्वाह उस तरह परफॉर्मेंस नज़र नहीं आ रही बज़ाहिर। तो देखते हैं कि आज तो Shoaib Malik दोबारा सेंट्रल पंजाब को ज्वाइन कर रहे हैं और अभी वीडियो से पहले मैं देख रहा था ही वॉज ऑन क्रीज और सेंट्रल पंजाब की वो आज नुमाइंदगी कर रहे हैं। मोहम्मद हफीज़ भी उसी टीम का हिस्सा है, लेकिन due to food poisoning he won't be able to play in that particular game. लेकिन जो लाहौर की लेग होगी इसमें मोहम्मद हफीज़ ज्वाइन करेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं कि इस स्क्वाड को अगर आप देख के चलो तो इस स्क्वाड में चेंजेस एक्सपेक्टेड हैं। शाहिद अफरीदी का भी मैं आज ट्वीट पढ़ रहा था कि उन्होंने कहा कि very soon PCB will announce few changes in Pakistan World Cup squad. तो देखते हैं किन प्लेयर्स का कुर्रा निकला है। और अभी थोड़ी देर पहले बड़ी इंटरेस्टिंगली बात मैं कर रहा था कि जब मैच हुआ ये साउदर्न पंजाब का बलूचिस्तान के साथ जो पहला मैच था आज का, उसमें ऑन माइक सोहेब मकसूद जो हारिस सोहेल से बात कर रहे थे कि विकेट्स काफ़ी फ्लैट और सीधे हैं, दुबई के लिए प्रिपेयर करवा रहे हैं, तो उन्होंने कहा फ़ायदा उस चीज़ का क्या है, टीम ही चेंज हो जानी है। जो प्लेयर इटसेल्फ काफ़ी मेंटली प्रिपेयर्ड हैं कि शायद माइट भी टीम चेंज हो जाए। तो let's see के कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो थोड़े से बदकिस्मत होते हैं, जो सिलेक्शन में ऑलरेडी सेलेक्ट हुए और नई नई जगह बना पाए, और कौन से ऐसे होते हैं जो बेसिकली जगह बना पाएंगे। तो टाइम will tell, लेकिन अभी बज़ाहिर फ़िलहाल ऐसा ही लग रहा है कि Shoaib Malik और फ़खर ज़मान दो ऐसे प्लेयर हैं जो मैंने अपनी प्रीवियसली कुछ वीडियोस में कहा कि जो काफ़ी Pakistan को इस टाइम डिमांडिंग है। वहाब रियाज का भी नाम आ रहा है, लेकिन ओनली टाइम will tell के आ, कौन जगह बना पाता है इस टीम में और आ, फाइनल Pakistan अपने स्क्वाड में क्या अनाउंस करता है, जो कि कट ऑफ डेट वैसे तो 16 अक्टूबर लेकिन 10 अक्टूबर तक कह रहे थे, लेकिन रमीज़ राजा अब देखते हैं क्या फ़ैसला लेते हैं। और Pakistan के लिए जो भी हो बेटरमेंट हो, जो भी टीम जाए हमें उसको बैक करना चाहिए और उम्मीद है कि Pakistan की अच्छी टीम बनेगी। और जो अभी Pakistan ने स्क्वाड इनिशियली किया था इसमें कुछ चेंजेस होकर Pakistan एक तगड़ा स्क्वाड भेजेगा, क्योंकि Pakistan को इंशाल्लाह इसमें अच्छी परफॉर्मेंस दिखानी है। और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है Pakistan की दुआ करें, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करने का बहुत शुक्रिया। इसी तरह अपडेट्स आती रहेंगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। टिल then take care, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह पैनल के साथ आएंगे। Till then take care and अल्लाह हाफिज़।